हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। तो आज हम बात करेंगे uttarakhand प्राथमिक शिक्षक भर्ती 2024 के बारे में। तो uttarakhand में जो 2350 पदों पर नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती होनी है, उसके लिए शिक्षा विभाग के द्वारा एक प्रस्ताव तैयार किया गया है। इस प्रस्ताव में कहा गया है कि अब uttarakhand में प्राथमिक शिक्षक बनने के लिए आपको एग्जाम देना पड़ेगा, यानी कि आपको PRT में शिक्षक बनने के लिए अब एग्जाम क्लियर करना पड़ेगा, तभी आप शिक्षक बन पाएंगे। तो कल ये न्यूज़ आई थी और अब इसका जोरदार यहाँ पे विरोध किया जा रहा है। क्यों इसका विरोध किया जा रहा है, क्या है इसके बारे में पूरी अपडेट, उसके बारे में हम वीडियो में आगे बात करेंगे। तो कल वाली वीडियो में मैंने आपको बताया था कि इसका विरोध करेंगे यहाँ पे डीएलएड अभ्यर्थी, तो वही हुआ। यहाँ पे देख सकते हैं आप, बेसिक शिक्षक भर्ती में बेसिक शिक्षक भर्ती परीक्षा के जरिए ना हो। डीएलएड परिषदों ने बेसिक शिक्षक भर्ती में परीक्षा की व्यवस्था लागू न करने की मांग की है। मंगलवार को मंगलवार को डीएलएड परिषदों ने बेसिक शिक्षा निदेशक रामकृष्ण उनियाल से मुलाकात की। उन्होंने कहा कि डीएलएड परिषद राज्य स्तरीय परीक्षा पास करके ही परीक्षण के लिए चुने जाते हैं। जिस प्रक्रिया से पूर्व में चयन होता आया है उसी प्रक्रिया से जारी रखा जाए। अभी तक राज्य में मेरिट के आधार पर प्राथमिक शिक्षक भर्ती के लिए चयन होता है, चयन आया है। प्रतिनिधि में शिवराज मंडल ये आदि यहाँ पे ये थे। उनके द्वारा आगे कहा गया है कि मालूम हो कि शिक्षा शिक्षा विभाग एलटी प्रवक्ता की तरफ बेसिक शिक्षा भर्ती में भी पारदर्शिता के लिए चयन परीक्षा लागू करने पर विचार कर रहा है। यहाँ पे जो डीएलएड प्रसिद्ध बेरोजगार अभ्यर्थी हैं uttarakhand के, वो रामकृष्ण उनियाल जो शिक्षा निदेशक है उनसे मिले और उनके द्वारा कहा गया है कि जिस प्रकार से पूर्व में भर्ती होती आ रही है उसी प्रक्रिया से यहाँ पे भर्ती की जाए और प्राथमिक शिक्षक भर्ती में एग्जाम ना करा के मेरिट के बेस पे ही चयन किया जाए। तो ये उनके द्वारा कहा गया था, लेकिन शिक्षा विभाग इस पे परामर्श ले रहा है और इसका प्रस्ताव बनाया जा रहा है। फाइनल डिसीजन तो शिक्षा विभाग का ही होगा। आ, तो इस पे आगे आगे भी यहाँ पे जो अभ्यर्थी उनके द्वारा कहा गया है और यहाँ पे आगे कहा गया है कि शिक्षा निदेशालय में एकत्र हुए बेरोजगारों ने कहा है कि 2020 में डीएलएड के लिए परीक्षा के माध्यम से चयन हुआ। चयन के बाद दो साल के बाद 2022 से प्रशिक्षण शुरू हुआ। दिसंबर 2023 में दो साल का प्रशिक्षण पूरा किया, लेकिन उत्तर प्रदेश की देखा देखी अब uttarakhand में शिक्षक भर्ती में यहाँ पे बदलाव किया जा रहा है। बेरोजगारों ने कहा कि पहले ही परीक्षा पास कर डीएलएड के लिए अभ्यर्थी चयनित हुए हैं। उस दौरान करीब सत्तर हजार अभ्यर्थियों ने में से 650 का चयन हुआ। शिक्षक भर्ती के लिए वरीयता के बजाय अब अन्य परीक्षा अन्य परीक्षा कराया जाना उस उनके साथ अन्याय है। उन्होंने कहा कि यदि ऐसा हुआ तो इसके विरोध में आंदोलन शुरू किया जाएगा। बेरोजगारों के इसके मामले को लेकर बेसिक शिक्षा निदेशक रामकृष्ण उनियाल से मिले। शिक्षा निदेशक से मिलने वाले में यहाँ पे ये अभ्यर्थी गए थे।
तो जैसे मैंने आपको बताया था कि यहाँ पे जो डीएलएड अभ्यर्थी है वो इस चीज़ का विरोध करेंगे और वही हुआ, उनके द्वारा यहाँ पे विरोध किया जा रहा है इस भर्ती को लेके, क्योंकि विभाग चाहता है कि हम इसमें भी भर्ती कराएं और भर्ती कराने के बाद जो अंतिम अभ्यर्थी जो अंतिम अभ्यर्थी उनको ही नियुक्ति मिले। लेकिन डीएलएड अभ्यर्थी इसमें कह रहे हैं कि दो साल के परीक्षण के बाद टीटी फर्स्ट क्लियर करने के बाद सीटेट क्वालिफाई करने के बाद आप फिर से एग्जाम करवा रहे हो, ये गलत है, हमारे साथ अन्याय है। अगर ऐसा पैटर्न लागू होता है तो हम इसका जोरदार विरोध करेंगे। तो अब देखते हैं इसका प्रस्ताव लागू होता है नहीं, नहीं, नहीं होता है। लेकिन फिलहाल प्रस्ताव तैयार किया जा चुका है और प्रस्ताव शासन को भेजा जा चुका है। अगर शासन से अनुमति मिलती है तो तब यहाँ पे भर्ती यहाँ पे जो होगी तो वो भी मेरिट, ये मेरिट के आधार पर ना होके परीक्षा करा के कराई जाएगी। लेकिन इसका विरोध हो रहा है, देखते हैं इस विरोध का कितना असर पड़ता है शिक्षा विभाग के, क्या वो पैटर्न लागू नहीं करते हैं, क्या ये नया पैटर्न फॉलो करते हैं। तो जो भी अपडेट आती है आपको बता दिया जाएगा वीडियो के माध्यम से। बाकी आपकी क्या राय है आप बता सकते हैं कमेंट बॉक्स में कमेंट करके।